नमस्कार, अब हम लोग मेडिसिन के एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक, इंफेक्शन में डेंगी फीवर के बारे में बात करेंगे डेंगी फीवर होता क्यों है, इसका clinical symptoms क्या है, इसके various phases illnesses के क्या है, इसको कैसे manage किया जा सकता है इन सारे पहलूओं पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन शुरू करेंगे हम डेंगी फीवर के introduction से हम जानने की कोशिश करेंगे कि डेंगी के कितने serotypes हैं, उन सारी चीजों पर हम बात करेंगे तो डेंगी वाइरस पर हमें बात करना है, वो वाइरस जिससे fever होता है और वो fever जो clinically कई और symptoms के साथ present करता है उन clinical symptoms को भी हम लोग समझने की कोशिश करेंगे हम लोग illnesses की various phases और उसके management खास तोर पर severe डेंगी का क्या management होना चाहिए उस पर हम लोग चर्चा करेंगे तो हम लोग डेंगी के अलग-अलग expects को समझने का इस lecture में प्रयाफ्स करेंगे शुरुआत हम करेंगे डेंगी के classification से कि इसको clinically कैसे हम classify कर सकते हैं दूसरा यह है कि डेंगी क्लासिफिकेशन है उसको भी धियान में रखते हुए हम इसे classify करने की कोशिश करेंगे तो चलिए मोटे मोटे तोर पर डेंगी fever के बारे में जानने की कोशिश करते हैं डेंगी क्यों होता है कैसे होता है तो यह four distinct subgroups of डेंगी viruses की वज़ा से होने वाली एक problem है जिसमें आप देखेंगे जो subgroups हैं या जिने serotypes कहा जाता है वो one, two, three, four हैं तो serotype one, two, three and four इसके द्वारा होता है इसके four serotypes हैं जिसमें serotype two सबसे common माना गया है यह topic जिसके बारे हम बात कर रहे हैं यह PSM यानि जो हमारी community medicine का जो topic है arthropod born infection उसके लिए भी यह काफी important है तो इसलिए एक बार अगर हम इसे समझ लेते हैं तो दोनों जगहों पर हमारा concept clear हो जाएगा इसमें type two serotype सबसे अधिक virulent है यह point हमें ध्यान में रखना होगा चार serotype हैं जिसमें से type two सबसे अधिक virulent होता है डेंगी का virus जो भी इसका virus के द्वारा होने वाला infection एक्चली एडीज मास्किटो के bite से होता है तो इसमें एडीज मास्किटो जो की full farm अगर जीनस और species को specify करें तो एडीज एजब्टाई मास्किटो के bite से यह समस्या हमें होती है तो यह मास्किटो भी पता होने चाहिए इसके serotype भी पता होने चाहिए डेंगी fever हीवर हुमन में कैसे होता है इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि मास्किटो की जब bite होती है तो मास्किटो feed करता है blood को और उसको अपने survival के लिए blood की जरूरत होती है लेकिन याद रहे कि जो डेंगी का मस्किटो होता है वो दिन के समय bite करता है रात के समय bite नहीं करता है यह दिन के समय में bite करता है और यह साफ सुथरे पानी में grow करता है तो डेंगी के viruses को जो carry करता है वो है adult या जो भी आप कहले है female eddies ऐजप्टाई मास्किटो हो तो यहाँ पर यह दिन में काड़ता है और इसके larva पानी में जो पनपते हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह अपने eggs पानी जहां कहीं भी गमलो में या घर के आसपास में यह इसके eggs पानी में होते हैं यह धीरे धीरे larva प्यूपा स्टेज से गुजरते हुए adults में फार्म होते हैं तो इसकी life cycle को हमें अगर break कर दें हमें break करना भी होगा इसको control करने के लिए क्योंकि mosquito की bites के साथ ही डेंगी का वायरस हमारे blood में पहुचता है ध्यान रहे कि यहां जो mosquito के को control करने के लिए इसलिए government इतना ध्यान देती है क्योंकि आपको पता है कि यही carry करती है डेंगी वायरस को एक जगा से दूसरे जगा तक ले जाती है अगर इसका bite ना हो तो फिर कोई समस्या ही ना हो तो आप जानते है डेंगी एक family of viruses की वज़ा से होने वाले problem है जो कि mosquito के द्वारा transmit के जाती है और यहां पर जो mosquito है वो है eddies as a time mosquito और यह actual में क्या होता एक person से दूसरे person तक infection को फैलाती है तो यह क्या होता प्रिवियसली beaten and infected person जब उसके यह blood को सक करके अपने body में ले लेगी और इससे जब next person को bite करेगी तो उसमें यह चला जाता है यह mosquito flourish करता है rainy season में और यह water filled flower pots में round the air अपनी breeding करता रहता है तो इसलिए इसको control करने के लिए governmental agencies अलग अलग हमें तरीके बताती है खैर हमें यहाँ पर discuss करना है medicine की point of view से तो हम to the point medicines पर ही रहते हुए हम बात करेंगे चलिए समझने की कोशिश करते हैं manifestations of dengue virus infections आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दू जो भी lecture मैंने बनाया है यह Matthew की जो book आती है review of medicine Indian medical strengths के लिए मैंने उससे इसके resources को लेने की कोशिश किया है तो यहाँ पर हम उसी की मदद से अपने lectures पर discuss कर रहे हैं तो यहाँ इसके dengue viruses के infection का जो symptom कैसा होगा इसके आधार पर इसको दो parts में divide किया गया है asymptomatic और symptomatic asymptomatic में कोई symptoms नहीं होते हैं fever जैसा ही कुछ होगा या fever नहीं भी हो सकता है दूसरी जो symptomatic patients होते हैं उनमें undifferentiated fever होगा undifferentiated fever का मतलब यह कि ऐसा fever जिसके जो की fever normal fever जैसा होता है इसमें कोई भी आपको extra कोई feature बहुत जादा नजर नहीं आएंगे यह undifferentiated होते हैं और जब हम बात करते हैं next stage की तो उसे classical या dengue fever कहा जाता है दूसरी जो category बनाई गई है वो है dengue या classical fever एक बात पता रहे कि यहाँ पर classical या dengue fever यह normal हम इसको categorize कर रहे हैं आगे अभी मैं WHO का भी classification आपके साथ discuss करूँगा तो एक बात फिर से जल्दी जल्दी revise कर लिए यह asymptomatic होता है या symptomatic होता है symptomatic में undifferentiated है fever बस है इसको आप पता नहीं कर सकते कि यह है बस जो pattern है fever का वो उससे हम कोई बहुत जादा idea नहीं लगा सकते लेकिन दूसरा जो category है डेंगी जिसमें classical fever हमें मिलता है इसमें आप इसका अपना एक pattern होता है तो इसको हम देखकर क्यों कह सकते कि हाँ यह डेंगी हो सकता है और तीसरी category तो काफी severe होती है जिसमें डेंगी hemorrhagic fever को रखा गया है तो इसमें आप समझ सकते हैं कि जो classical fever होता उसमें दो चीज़े हैं यह mild level का आप समझ सकते हैं इसमें कुछ लोगों में bleeding देखने को मिलती है और कुछ लोगों में bleeding नहीं देखने को मिलती है अब ही मैं बताऊंगा bleeding कैसा होता होगा यह मोटे मोटे तौर पर बस एक classification आप समझ लें आगे हम WHO classification को जब ले करके चलेंगे तो इसको बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे डेंगी hemorrhagic fever भी दो तरीके का होता है शौक के साथ या without शौक तो यहाँ पर डेंगी hemorrhagic fever without शौक और डेंगी hemorrhagic fever with शौक तो इसको कहा जाता है डेंगी शौक सिंड्रोम तो उसी चीज़ को एक बार फिर से हम इस image में दिखाने का प्रयास कर रहे हैं डेंगी वारस के infection से एक तो होता है कोई symptom नहीं आता दूसरा होता है symptoms आते हैं symptoms अगर आते हैं तो क्या इसको differentiate किया जा सकता है दूसरे fever से नहीं तो यह undifferentiated farm था इसके बाद symptoms वालों में दूसरी fever होती है डेंगी फीवर syndrome इसमें आप समझ सकते हैं मैंने आपको बताया था कि इसमें कुछ लोगों में hemorrhages होते हैं कुछ लोगों में without hemorrhages presentation होता है तो डेंगी फीवर syndrome या डेंगी फीवर या जीसी को कहा जाता है classical डेंगी इसमें hemorrhages हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं और तीसरी कटेगरी होती है डेंगी hemorrhagic fever ये दो तरीके से प्रिजन्ट करती है without shock और with shock तो इसलिए DHF की दो कटेगरी है without shock और with shock तो जो shock के साथ प्रिजन्ट करता है उसे कहा जाता है dengue shock syndrome तो इस तरीके से जो classification का तरीका है उसको हम लोगों ने देखा लेकिन WHO का classification का तरीका इसी चीज़ को modify करके आये हुए है WHO की classification में थोड़ा सा modification है WHO की according जो की 2009 का नया classification है उसमें dengue को दो तरीके से divide किया गया है वो dengue जो की without warning sign के present करता है और वो dengue जो with warning sign present करता है तो यहाँ देखे लिखा हुआ है dengue plus minus warning sign यानि वो dengue जो की without यानि minus warning sign के साथ है दूसरा plus warning sign के साथ present करता है दो dengue है और इसके बाद जो अगला severe dengue है उसमें आप severity extreme level पर होती है इसमें severe plasma leakage होता है, severe hemorrhages होते है, severe organ impairment होता है अब सवाल ये उठता है कि ये होता क्यों है इस तरीके की घटनाए plasma का leakage, hemorrhages या organ का impairment होता क्यों है होता कैसे है तो इसको मैं pathogenesis के दोरान आपको समझाने का प्रयास करूँगा एक बात आगे बढ़ने से पहले आपको दिमाग में रखना होगा कि कई बार ऐसे dengue जो की dengue patients जिसमें कोई warning sign नहीं नज़र आता है वो भी severe dengue के साथ present कर सकते हैं तो आपको याद रखना है कि यह जो classification है यह मोटे मोटे तोर पर dengue को classify करता है लेकिन कई बार ऐसे patient जिनमे warning sign नहीं भी होते हैं वो भी dengue के patients severe dengue के साथ present कर सकते हैं without warning sign वाले भी severe dengue के case हो सकते हैं इसलिए हमें इसके समस्या को बहुत lightly लेने के जरूवत नहीं है इस पर बहुत तरीके से ध्यान रखने के जरूवत होती है तो मैंने आपको बताया इसकी जो classification है dengue की वो देखे पहला क्या है without warning sign का तो without warning sign में क्या होगा कोई severe dengue नहीं है ये इसमें कोई warning sign नहीं होगा जबकि दूसरा dengue है जो की severe नहीं है तो यहाँ पर देखे शुरुवाती जो है non severe dengue है और ये severe dengue है जो non severe dengue है उसमें plus minus warning sign है तो ये non severe dengue without warning sign और ये non severe dengue है जो के with warning sign प्रिजंट करता है और तीसरी category है severe dengue की तो इसमें जो दो category आप देख रहे हैं ये non severe है तीसरा severe है non severe में without आप समझ सकते हैं without warning sign with warning sign इस तरह के से इसको divide किया गया है WHO के द्वारा आप यहाँ पर देखें जो कि without warning sign के होते हैं वो probable dengue इनको कहते हैं इसमें क्या होता है कि हमें features मिलते हैं और ऐसे patients जो कि उस endemic area में रह रहे हैं या फिर उन जगहों पर travel कर रहे हैं जहां पर dengue का endemic zone है ऐसे patients को अगर fever हो और दिये गए criteria में से कोई दो criteria हो तो यह probable dengue हो सकता है लेकिन अभी इसमें कोई warning sign नहीं है ऐसे patients में nausea होगा, vomiting होगी, rash develop होंगे, AK होंगी, miss pain होगा और torniquet test positive मिलेगा, leekopenia होगा और इसमें कोई warning sign हो भी सकता है हालकि आम तोर पर इसमें warning sign नहीं होते हैं तो यह probable dengue का case इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें warning sign नहीं होते हैं यहाँ पर आपको पता होना चाहिए torniquet test क्या होता है यह torniquet test capillary के fragility के बारे में जानकारी देता है torniquet test को करने के दोरान यहाँ पर blood pressure cuff को apply किया जाता है और यहाँ पर इसको inflate किया जाता है कब तक midpoint between systolic and diastolic blood pressure तो आप समझ सकते हैं blood pressure का कफ लगा करके इतना pressure apply किया जाता है जो systolic और diastolic blood pressure के mid में value तक हो इस pressure पर यहाँ पर inflate करके कफ को लगा दिया जाता है पांच मिनट के लिए और इस दोरान आप बात समझ सकते हैं कितना होना चाहिए जैसे माली जे मैंने कहा 120 by 80 होता है तो हम pressure कितना लगाएंगे pressure कितना apply करेंगे तो 120 plus 80 by 2 यानि 100 mmHg का pressure लगा करके 5 minutes तक हम लगा करके छोड़े रखते हैं इसके बाद हम per square inch में होने वाले पैटिकी के बारे में देखने की कोशिश करते हैं पैटिकी 10 से 20 या उससे जादा हैं तो आप समझ सकते हैं ये test positive कहा जाता है और ये सीधित और पर thrombocytopenia यानि reduced platelet count के बारे में जानकारी देता है लेकिन ये test limited इसका अपना effect है क्योंकि ये कई बार negative ही मिल जाता है मैं बस वो technique समझाना चाह रहा था तो आप समझ सकते हैं प्रबवल देंगी में क्या होता है फीवर है और इसमें से कोई दो criteria फालो हो रहा हो warning sign में क्या होता है यहाँ पर warning sign जब दिखने लगें ये sign है warning sign है और जब warning sign दिखने लगें तो strictly person को observe करना और medical intervention की आविशकता हो जाती है तो यहाँ पर abdominal pain होगा, tenderness होगा, persistent vomiting होगी, clinical fluid accumulation होने लगेगा, mucosal bleed, lethargy, restlessness, liver का enlargement 2 cm से ज्यादा laboratory test में hematocrit concurrent बढ़ जाता है with rapid decrease in platelet count तो यहाँ पर क्या हुआ, HCT का मतलब hematocrit, hematocrit concurrent बढ़ जाता है with rapid decrease in platelet count यह laboratory की finding होती है और ऐसे condition में patient को strict observation और medical intervention की ज़रूरत होती है जब severe dengue होता है तो क्या होता होगा, severe plasma leakage होता है, इसके करन शौक में person चला जाएगा तो यहाँ पर dengue shock syndrome हो जाता है respiratory distress होगा, क्योंकि fluid accumulate होने लगते है, respiratory track में और यहाँ पर मतलब आप समस्क लंग्स में fluid accumulate होने लगेगा, severe bleeding होने लगती है, जिसको clinician evaluate कर सकते है कई organ involvement देखने को मिलते हैं, liver में आप देखेंगे AST या ALT का value thousand से ज़ादा हो जाता है CNC के, जब आप CNC के features देखेंगे तो इसमें impaired consciousness मिलेगा, heart और दूसरे organs भी अब धीरे-धरे involved हो जाएंगे, उनका proper functioning नहीं हो पाता है तो इसमें आप देख रहे हैं severe dengue और यहाँ पर दो non-severe dengue, non-severe dengue में without warning sign, warning sign के साथ इस तरीके से WHO ने इसको classify किया है अब पूरी process को समझने के लिए हमें इसके pathogenesis को समझना होगा इस pathogenesis में बहुत बहतर तरीके से पूरे के पूरे sequence को समझाने की कोशिश की गई है यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया है कि डेंगी का जब one serotype dengue virus का infect करता है तो यहाँ पर antibodies उस particular serotype के against बनने लगती है तो कैसे बनती होंगी उसको देखें यहाँ पर सबसे पहले जब virus body में enter करता है तो dendritic cells उसको engulf करती है और यह इसके antigen को अपने surface पर project करती है तो उनके antigen को helper T cells जा करके पहचानते हैं और इसके वज़े से यहाँ पर T cells का multiplication होना शुरू हो जाता है इस दौरान प्रक्रिया कुछ ऐसा होगा कि अगर यह ऐसा भी हो सकता है कि body की immunity इस virus को पुरी तरिके से समाप्त कर दे यहाँ पर proliferate कर गया और उनकी वज़ा से कुछ clonal expansion हुआ कुछ memory cells बन गई यह number wise ऐसे ही चलती हैं समझ से हैं तो कुछ clonal expansion हुआ और memory cells बन गई जो की next infection होने पर तेजी से effectively work करेंगी तो आप देखें serotype 1 का infection अगली बार जब हुआ secondary infection हुआ तो इसको dendritic cells ने जब अपने surface पर इसके antigen को expose किया तो हुआ यह कि यह T helper cells effectively तेजी से इसको पैचान करके तेजी से इसके against proliferation बढ़ना शुरू हो जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके से होता है यही काम आप यहाँ पर इस six number पर देखें तो यहाँ पर serotype 2 के लिए भी होगा serotype 2 के लिए भी ऐसा ही होता है कि जब यह इसके virus को engulf करता है तो इसकी पहचान जब इसके antigen की हो जाती है तो T cells तेजी से अपनी संख्या बढ़ने लगते हैं और यहाँ पर specific जो T cells बन रहे हैं यह T cells वाइरस के multiplication को इस बार control नहीं कर पा रहे हैं जबकि आप यहाँ पर देख रहे हैं primary infection के दौरान क्या हुआ था यह virus के infection को खतम कर दिया गया था लेकिन इसके खिलाफ memory cells थी next time अगर severe attack हुआ चाहिए serotype 1 का चाहिए serotype 2 का serotype 2 ज़्यादा virulent होता है यह बात भी हम लोगों ने discuss किया और अगर ineffectively virus का control हुआ देखे यह number आप पढ़ते हुए चलेंगे तो आप समझ पाएंगे किस sequence में चल ला है तो यहाँ पर ineffectively अगर virus का control हुआ तो होगा क्या यह लगातार अपनी संख्या बढ़ाते हुए चलते रहेंगे तो यहाँ पर 8 के बाद देखे 8 नमबर यहाँ पर दिखाए गया फिर 9 नमबर यहाँ पर दिखाए गया है यह लगातार cells के साथ इनका encounter होते रहेगा और इस दोरान dendritic cells इसको अपने surface पर expose करेंगे इसके कर immunity का जो normal pattern है पहले T helper cells फिर बाद में B cells भी इसमें आ जाती है और यह B cells धिरे धिरे करके इसके खिलाफ antibodies बनाने लगेंगी तो होगा क्या आप यहाँ पर देखे 11 है ना तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगातार अलग अलग तरीके से यह dendritic cells है या जो भी body के defense mechanism के जो primary level पर जो immunity के लिए जो cells काम करते हैं उससे इनका encounter हो रहा और धीरे धीरे यह T helper cells और B cells से इसका encounter हो रहा है तो इसकी वज़ा से antibodies की संख्या बढ़ रही है और कई मामलों में antibodies इसको धीरे धीरे neutralize भी करते जाते हैं लेकिन problem बढ़ती जा रही है यहाँ पर आप देखेंगे serotype 2 में आप यहाँ पर देख सकते हैं serotype 2 है तो serotype 1 के लिए वही बात है serotype 2 के लिए भी यही बात है serotype 2 का भी अगर secondary infection हो रहा है तो इसको पहचाना जाएगा इसके खिलाफ antibodies बनना शुरू हो जाती है वो सारी चीज़े जो हम जानते वही है इसको भी neutralize करने का प्रयास किय जाता है लेकिन इसी दौरान body के दूसरे cells भी activate हो जाते हैं यहाँ पर जो antibodies है जो भी antibodies है यह जा करके signaling देती है master cells को master cells को signaling देती है और master cells इसके कारण अपने भीतर से cytokines को release करने लगता है आप समझ सकते हैं इसको microbiology का यह part है इसले इसमें बहुत जादा हम detail में नहीं जा सकते हैं बस यह समझना है कि धिरे-धिरे करके body की defense mechanism के जो cells हैं धिरे-धिरे progressively वो आने लगते हैं primary encounter हुआ तो उस समय person में infection नहीं हुआ लेकिन दूसरी बार clinical symptoms इसले आते हैं अगर वो दूसरी बार आए और वो ज़्यादा violent form में आए और उनका infection ज़्यादा severe था हमारी immunity उतनी अच्छी नहीं थी तो होगा क्या हम इसके साथ encounter तो करेंगे इसको neutralize भी देखिए यहां पर करने का प्रयास कर र body के सारे cells को information भी पहुच जाता है लेकिन virus को पूरी तरीके से खतम नहीं किया जा सका है immunity इस पर जीत नहीं पाई है तो होगा क्या mast cells के dry granulation से कई तरीके के cytokines vaso active factors निकलेंगे जो की vascular activation कराते हैं जिसके कारण endothelium की leakage हो जाती तो यहां पर देखिए cytokines जो release होंगे mast cells से यह endothelial activation कराते हैं vascular damage होगा और यहां सीधित और पर क्या होगा vascular leakage होगा जिसके कारण आप समझ सकते हैं एडिमा होगा और इस दोरान body के difference जो cells हैं उनके numbers घटते हुए चले जाएंगे जिसमें thrombocytes के number बहुत तेजी से गिरता है तो यहां पर जो primary encounter होता है dendritic cells या macrophyses से जो भी encounter होते हैं इसको आप देख सकते हैं और यह जब encounter होता है तुसी समय कई तरीके के interleukins निकलना शुरू हो जाते हैं जो body के दूसरे cells तक जानकारी पहुँचाना शुरू कर देते हैं इस दोरान ही vascular leakage होना शुरू हो जात है मास cells भी जो cytokines release करते हैं उससे भी जो vascular leakage होता है जो permeability factors जो यहां से release होते हैं vascular leakage कराते हैं और जिसके करण यहां से plasma के जो clotting factors हैं वो सारे इधर से उधर चले जाएंगे सब कुछ randomize हो जाता है platelet के नंबर गिरने लगते हैं शेरीर में edema हो जाएगा और इस तरीके से जो dengue hemorrhagic fever चुकिए immunity बहुत बुरी तरीके से यहां पर disturb होगी dengue hemorrhagic fever होगा और जब fluid का loss होना शुरू हो जाएगा तो dengue shock syndrome होगा इस दोरान body के multiple organs भी धीरे धीरे करके involved होने लगते हैं